Jai Hind Dosto, Mera naam hai Aashay Shukla aur my India my development channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको 70वें गणतंत्र दिवस के अवसर पर हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, इन 70-75 सालों में हमने काफ़ी तरक्की कर ली है। ऐसा कोई भी क्षेत्र नहीं है जिसमें हम विश्व के कदम से कदम मिलाकर नहीं चल रहे हो। हम हर क्षेत्र में विश्व में काफ़ी अच्छे रैंकिंग पर पहुंच चुके हैं। तो दोस्तों, आज हम इसी बारे में चर्चा करेंगे कि हम कौन से क्षेत्र में कितनी तरक्की कर चुके हैं और इस वीडियो को देखने के बाद आपको ज़रूर अपने भारतीय होने पर गर्व होगा। तो दोस्तों, मैं पहली बार आज आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जाते जाते इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में आपको जय हिंद ज़रूर लिखना होगा। तो दोस्तों, ये वीडियो को पूरा देखें, ये वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेशनल आपके लिए साबित हो सकता है और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, अगर बात की जाए यहाँ पर हमारे देश के इकोनॉमी की, तो पहले के न्यूज़ चैनल्स या अखबार बताते थे कि हमारा जो देश है ये काफ़ी गरीब देश है। तो दोस्तों, मैं आपके नॉलेज के लिए बता दूं कि आज 2019 में हमारा जो देश है ये वर्ल्ड की 6th biggest economy बन चुका है। तो दोस्तों, इस हिसाब से हमने काफ़ी तरक्की कर ली है, क्योंकि प्रधानमंत्री जी का जो मेक इन इंडिया कॉन्सेप्ट है और जो इन पिछले 15 से 20 सालों में जो बिजनेस में ग्रोथ आई है, उस हिसाब से जो हमारा बिजनेस रेट है ये काफ़ी अच्छा हुआ है। सेकंड थिंग, हमारे आयात निर्यात काफ़ी डेवलप हुए हैं और हमारी जो विदेश नीति है इसमें भी काफ़ी सारा इम्प्रूवमेंट हुआ है। तो इन सभी के चलते यहाँ पर हम सभी के प्रयासों से हम वर्ल्ड की 6वें नंबर की सबसे बड़ी इकोनॉमी बन चुके हैं। तो अब आपको यहाँ पर कभी ये सुनने नहीं मिलेगा कि भारत एक गरीब देश है। दोस्तों, अगर बात की जाए हमारे देश के डिफेंस सिस्टम की, तो दोस्तों आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम दुनिया के चौथे नंबर के सबसे सिक्योर देश में रह रहे हैं। दोस्तों जी हाँ, हम चौथी दुनिया की सबसे बड़ी पावर बन चुके हैं। दोस्तों, हमने फ्रांस को भी क्रॉस कर लिया है, जर्मनी को भी क्रॉस कर लिया है और इस तरह अमेरिका, अमेरिका के बाद रूस, रूस के बाद चाइना और चाइना के बाद हमारा यहाँ पर डिफेंस सिस्टम में नंबर आता है। दोस्तों, बहुत जल्द ये भी हो सकता है कि हम तीसरे स्थान पर भी पहुंच जाए।
दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर हमारे स्पेस प्रोग्राम की, तो यहाँ पर आपको जान करके बहुत ज़्यादा गर्व होगा कि हमारा जो स्पेस प्रोग्राम है वो वर्ल्ड में टॉप 5 में आता है। हमारे isro के जो हमारे साइंटिस्ट भाई लोग हैं उन्होंने इतना ज़्यादा इसमें इनोवेशन कर दिया है कि हम नासा तक के हमसे सजेशन लेते हैं। इसके अलावा हमने कई सारे वर्ल्ड रिकॉर्ड्स भी बनाए हैं, जैसे कि हमने मंगलयान जो है, बाकी सारे देशों ने उनके 2 से 3 जो प्रयास थे वो फेल हो चुके थे, लेकिन भारत एक अकेला ऐसा देश है जिसने सबसे ज़्यादा कम बजट में और पहले ही बार में सक्सेसफुल मंगलयान को मंगल ग्रह तक पहुंचाया है। इसके अलावा दोस्तों हमने टोटल 104 सैटेलाइट्स को एक ही रॉकेट से जा करके सेटल किया है। तो ये दोस्तों ये दुनिया का सबसे बड़ा वर्ल्ड रिकॉर्ड हमने यहाँ पर कायम किया है। तो दोस्तों इस तरह हम स्पेस प्रोग्राम में भी काफ़ी ज़्यादा हमने तरक्की कर ली है और हम आगे भी बहुत ज़्यादा तरक्की कर रहे हैं, जिससे हम वर्ल्ड के टॉप 5 जो स्पेस प्रोग्राम है उसमें हमारा नंबर बिल्कुल लगता ही है। दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की, यानी कि हमारे फिल्म इंडस्ट्री की, तो आपको जानकर ये बहुत गर्व होगा कि हॉलीवुड के बाद बॉलीवुड जो है ये दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट इंडस्ट्री है। लेकिन हमने सबसे ज़्यादा फिल्में बनाने में तो हॉलीवुड को काफ़ी ज़्यादा पहले ही पछाड़ चुके हैं, क्योंकि बॉलीवुड में जितनी फिल्में एक साल में बनती है हॉलीवुड में उसकी आधी फिल्में भी नहीं बन पाती है। तो दोस्तों इस प्रकार हम यहाँ पर बॉलीवुड इंडस्ट्री में भी हम यहाँ पर काफ़ी सारी हमने तरक्की कर ली है। दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर हमारे स्पोर्ट्स की, तो स्पोर्ट्स में क्रिकेट में तो हम सबसे आगे है ही है, क्योंकि स्पोर्ट्स में हमारे इंडिया ने जितने ज़्यादा बैट्समैन दिए हैं उतने वर्ल्ड में किसी और टीम ने उतने अच्छे और उतने नामी बैट्समैन नहीं दिए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम क्रिकेट में तो बहुत अच्छे मतलब बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर ही रहे हैं, लेकिन इसके अलावा हम अब फुटबॉल में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, हमारी रैंकिंग वहाँ भी अच्छी बढ़ रही है। इसके अलावा हॉकी है और ओलंपिक में भी हम काफ़ी अच्छी तरक्की कर चुके हैं, क्योंकि अब हम काफ़ी सारे हमारे जो प्लेयर्स हैं वो गोल्ड मेडल जीत रहे हैं। तो इस प्रकार हम स्पोर्ट्स में भी काफ़ी जल्दी आगे बढ़ रहे हैं। तो ये थी दोस्तों कुछ ऐसी मेन बातें जिसमें हमारे देश ने काफ़ी अच्छी रैंकिंग हासिल कर ली है। लेकिन कुछ ऐसी बातें भी है जिसमें हमारा देश जो है ये वर्ल्ड का नंबर 1 देश है और हमेशा ही रहेगा। जैसे लैंग्वेजेस। दोस्तों लैंग्वेज में हमारे देश में ऑफिशियली 22 लैंग्वेज बोली जाती है और अनऑफिशियली छोटी मोटी भाषा मिलाकर के 1600 अलग अलग भाषाएं बोली जाती है।
जो किसी भी देश में यहाँ पर बोला जाना पॉसिबल नहीं है। इसके अलावा अगर बात की जाए फेस्टिवल की, तो ये बोलना गलत नहीं होगा कि हमारा देश जो है ये फेस्टिवल्स का देश है। यहाँ पर हम अलग अलग रिलीजन के हर फेस्टिवल को बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर मनाते हैं और हमारा जो उत्साह होता है वो उतना ही ज़्यादा एकता वाला होता है, जिसमें हम हर फेस्टिवल को मिल के मनाते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको जानकर के खुशी होगी कि दुनिया में सबसे ज़्यादा यंगस्टर्स की संख्या हमारे ही देश में है। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि अभी हमारा देश बिल्कुल जवान है। तो दोस्तों ये थी कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग बातें जो हमारे देश को महान बनाती है। लेकिन मैं यहाँ पर एक मैसेज और देना चाहूँगा कि अक्सर देखा जाने लगा है इतने में कि सोशल मीडिया जो होता है, जैसे कि फेसबुक है, ट्विटर है, यूट्यूब है या इंस्टाग्राम हो, ये दोस्तों इस सोशल मीडिया को हमारे दोस्तों को मिलने के लिए या प्यार बांटने के लिए बनाया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो प्लेटफॉर्म है ये किसी भी रिलीजन को या किसी भी तरीके के नफरत को या किसी भी तरीके के पॉलिटिकल जो इश्यूज होते हैं या कुछ ऐसी चीज़ें होती है जिसमें दुश्मनी निकालनी होती है, इन सब चीज़ों के लिए नहीं बनाया गया है। तो दोस्तों 26 January के अवसर पर मैं आप सभी को सिर्फ इतना ही बोलना चाहूँगा कि जितना हो सके अच्छी इन्फॉर्मेशन दीजिए, जो अफवाहें हैं उन पर ध्यान मत दीजिए और इस तरीके के जो मैसेज होते हैं जिसमें वॉयलेंट होता है, जिसमें किसी दूसरे के धर्म का मजाक होता है या कुछ जो भी चीज़ें नफरत वाली होती है, ये चीज़ ना फैलाएं और सिर्फ और सिर्फ प्यार को ही फैलाएं और अमन और शांति बनाए रखें, क्योंकि हमारे देश की जो महानता है वो इसी में है कि हम सब एक साथ रहते हैं। तो दोस्तों इसी तरह प्यार बांटते रहिए और आप सभी को मेरी तरफ से एक और बार गणतंत्र दिवस पर हार्दिक शुभकामनाएं और दोस्तों गर्व से कहें वंदे मातरम।